और आप करके देखें उनके बाप ने दूद पिलाया थो ये है नरेन मोदी की सरकार जमीन पे कम रहते हैं हवा में ज़्यादा चलते हैं ये इसलिए पप्पू तीसरी बार भी फेल हो गया ये रिकार्ड अपने सामने आया है कहा गई जलेबी ने कहा गया चक्कर पता ही नहीं चल रहा हो गया गंचकर हमारे दूसरी पार्टी वालों को कोई लेना दोना नहीं गरीब से किसी का मकान बने नहीं बने कोई मतलब नहीं वो अपनी दुकान चलाना जानते हैं इसलिए भाईया जमीन पे कम रहते हैं हवा में ज्यादा चलते हैं ये इसलिए पप्पू तीसरी बार भी फेल हो गया ये रिकार्ड अपने सामने आया है बहुत बोलता है पता नहीं क्या क्या बोलता है खेत में कभी गया नहीं गरीब के घर में जहका नहीं जूट की दुकान प्रेम से रोज परोस्ता है रोज परोस्ता है कहां गई जेलेवी ने कहां गया चक्कर पता ही नहीं चल रहा हो गया घंचकर जिसके जैसे सोच जिसके जैसे अपनी मालवी भासा में बोलते जिसके जैसे मांजने हो उसके हाल भी वोई होने वाले रेते उसको कोई बचा नहीं सकता और वो तो एसी भूटी नाव में बेठे हैं कि जो नाव अपने मार्ग को तही करने के पेले नर्वदा मैया की क्रपा से थोड़ी बहुत बच रही है लेकिन नर्वदा भी कब तक बचाए मा के रही भीया छेत तो बंद कर ले ये जो हलकी सोच है पूरे देश को बेवकुब बनाने की गरीबों के अपमान करने की देश के सबसे बड़े चुनेवे पत्बे बेठे प्रधान मंतरी का और किसी भी वक्ती का अपमान करने का रिकार्ड अगर कोई वर्ड रिकार्ड में देखेगा तो वो राहूल गांदी के नाम पे मिलेगा ये बड़े दुरभाके के साथ केना पड़ेगा एक एसा व्यक्ति जो किसी को भी कुछ बोल दे और उनको छूटे कोई उनको रोकने वाला ने कोई उनको टोकने वाला ने एसी कांग्रेस और एसी कांग्रेस पाल्टी जो अपने प्रधानमंत्री के केबिनेट के निर्णे को सब के बीच कागज फाड़ करके चिंदे उड़ा के फेग दे ये है कांगरेश का चरित्र और आप हमारे यसस्वी प्रधान मंद्री के नेतरत में देश में सरकार चल रही है उनके समय पाकिस्तान के लोगा करके अपने देश के सेनिकों के सर काट के ले जाते थे कोई बचाने वाला नहीं था सेनिक अपने घर से जाकर के देश सेवा करना चाहता था लेकिन ये अपमान कराते थे सेनिकों की लास को सेनिकों के सर को फुटवाल समझके खेलते थे और आप करके देखें उनके बाप में दूइख पिलाया तो यह है नरेनवोदी की सरकार आप गोली थेकोई है गोला फेकेगा मालूम पड़ जाएगा नरेनवोदी किसको कहते हैं इसलिए पूरा देश आज यससी प्रधान मंद्री के पीछे चल रहा है मुझे इस बात की प्रसनता है